तो आई पी सर्विसे स्टार्ट करना था ना आपने तो आई पी सर्विसेज में सबसे पहले इस में हड़िंग डालो गेटवेए हाई अवेलिबिलिटी गेटवे हाई अवेलिबिलिटी गेटवे हाई अवेलिबिलिटी से क्या मतलब है इसके बारे में बात कर लेते हैं देखो क्या होता है लाइक पर इट्जामपल एक स्विच कनेक्ट रहां पर इस्विच से हमारे लैन यूजर अटेस्ट है ठीक तो कुछ लैन यूजर कनेक्ट रहां पर यहां पर यहां पर में जो आई पी यूस्किया वैंको वह 192.168.1.0 1.24 के नेटवोक में अचनु कि तो अब अगर इन यूजर ने इंटरेट से कोदने करना थी तो हमें क्या करना पड़ेगा एक ऐसपी से आ एक लाइन लेने पड़एगी वाइस पीसे ऐस इसपी अगना रही है और ये राउटर हमारे स्वीच से कनेक्ट रहना इस राउटर पे इंपलिमेंट करोगे 192.168.1.1 इसी के नेटवक में और इन यूजर्स के लिए डिफोल्ट गेटवे क्या बन जाएगा 92.168.1 यह हमारी जितने भी यूजर है वह सारे की सारे इंटरनेट से से कम्मुनिकेट करने लग जाएंगे ना यह राउटर हमारा क्या है गेटवेए न तो इस इंटरफेस का आई पी हमारे लिए कि बन जाएगा यहां पर डिफोल्ट गेटवेए ठीक है तो यह हमारी जितने भी यूजर है वह हमारी इस गेटवेए कि फूर इंटरनेट से कम्म ब्रॉब्लम क्या सक्थितन यको अगे आरा राउटव प्रॉय हमाऊज्स ऒरफेए लिंग का dwa आयस्प डों मुझे तो च्या हमारे लाइन यूजर इंटरनेट सो कमनिकेट कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे ना तौन लोग क्या करते हैं नॉandırmally हम लोग एक-उल डिफ्रे सब्सक्राइब करना पड़ेगा आपको चेंज करना पड़ेगा हम लोग इसका गेटवे क्या कर देते हैं हुश्ग कर देंगे इन सभी मश्इन पर जाएंगे अनका ड़िफोल्ट कि कर देंगे अब के इसा सारे के शारे इंटरनेट से कॉम्म्निकेट कर बाएंगे वाइया आडए हमारी इस दूसरे गेटवे से आना और क्या होता है यहां को कि लिंक फ्राइमड रीनिक नहीं को मतलtoi यहां मदल Alg anticipating है एक्व दोलाइन डीक्विए हुए एक मधिस की लाइन दिया और यह में लाइन दिवह है हमारा secondary Link है और इसके लिए जो हमने लाइन दिविया है वह वन MB की लाइन दिवह है बैक अप लिंक है हमारा ठीक है तो अब यह सारे यह line डाउन होगी थी यह हमारा gateway down हो गया था ठीक है तो सारे के सारे यूजर हमने इनको gateway क्या दे दिया था 192.168.1.2 का दे दिया था यह सारे के सारे यूजर इंटरनेट से communicate कर पाएंगे यहां से और जैसे हमारा यह router आप पाएगा या फिर यह जब line down नहीं थी line up पाई तो अब यह सारे के सारे यूजर स्टिल कहां से आप सभी यूजर पर जाके आपको क्या करना पड़ेगा गेटवे वापिस से चेंज करना पड़ेगा समझ मैं रही है मेरी बात अब हमारे इसमें प्रोब्लम है ना यह समझ में आ रही है मेरी बात तो यह गेटवे हमें बार बार चीज नहीं करना पड़ेगा तो अब क्या करते हैं यहां पर हम लोग इन दोनों फीजिकल गेटवेस को यह जो फीजिकल गेटवेस हैं आफ़ेन पड़ी थे नहीं दोने तुम लोग पड़ा था इता चैनल में गया था तुम लोग फीfelीकल इंटरफेस को ऑगरी उसे इस इंगल लोगा स trainer फीजिकल बना लेते आहलए तो बब्लोई क्यों सब्सक्राइब और आप एग्रीगेट करके एक सिंगल वर्चुल गेटवे बना सकते हो Пइ력 की इन दौन हेग्रेट कर वाली और एग्रीगेट अए करवा के इनको आए-पी क्या दे धी एक वर्च्यूल आई-पी दे दिया क्या वन नाइटी टूवाइट तुम दोट्वणी तो यह जो आईपी अड्रस है ना यह आईपी जो है वो डिफोल्ट गेटवे बन जाएगा किसके लिए इन सभी लैन यूजर्स के लिए और यह जो डिफोल्ट गेटवे वो at a time एक ही मशीन पर क्या रहेगा एक्टिव रहेगा लाइक यह आरवन पर क्या है एक्टिव यह जो वर्चूल आईपी जो है वो एक्टिव कहां पर रहेगा कोई एक डिवाइस पर क्या हो गया लाइक एक्टिव हो गया किस पर एक्जांपल आरवन पर क्या हो गया एक्टिव हो गया ठीक है तो सारे के सारे यूजर है हमारे वो communicate कर पाएंगे किस से और वन से communicate कर पाएंगे हमारे primary link से communicate कर पाएंगे और जैसे यह router down होगा तो यह IP active कहाँ पर हो जाएगा इस वाले router पर क्या हो जाएगा active हो जाएगा तो अब अब इनको gateway पर चेंज करना पड़ रहा है हमारा नहीं न तो gateway पहले यहां पर active था यह virtual IP वह virtual IP कहाँ पर active हो गया और टू पर एक्टिव हो गया तो अब यह सारे के सारी लैन यूजर हमारे किस से communicate कर लेंगे वाया और वन बात आई समझ में तो अब जो हमारा गेटवे जो है हमने यह हमने जो यह एंड यूजर को गेटवे जो प्रोवाइड किया हो है यह जो गेटवे वह हाई अवेलेबल हो गया न इसको बार-बार आपको और यह चेंज करना नहीं पढ़ रहा समझ में आ है मेनी बात है तो हम लोग क्या कर सकते हैं गेटवे हाई ह El Baby के लिए हम लोग मं अरीजर कर शला करके एक सिंगल खिशे क 깔ड़ बना सकते हैं ठीक है बात आगे मेरी समझ में तो अब जो हमारा गेटवे जो है वह है अवेलेबल हो जाएगा बात आगी समझ में और इन फीजिकल गेटवेज को एग्रिगेट करके एक सिंगल लोजिकल गेटवेज बनाने के लिए कुछ प्रोटोकॉल सी यूज होते हैं क्या यूज होंगे कुछ प्रोटोकॉल सी यूज होते हैं कौन-कौन से प्रोटोकॉल है तीन टाइप के प्रोटोकॉल है हमारे पास में यहां पर एक तो एक तो एक और और पी एक वी और पी प्रोतोकोल है जो यूज लोग ज़का कर सकते हैं मल्टिपल फीजिकल गेटवेज को एग्रीगेट करके सिंगल वर्चोल गेटवेश बना सकते हैं और एक और हमारे पास में प्रोतोकोल है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं gbp i.srp और राउटर प्रोटोकोल यह अग्यार पीसेंद फूर अग्या होती है अरे क्या होती है फिर फॉर्पॉम बता ना और एक हमारे पास में क्या जी लबीपी गेटवे लोट बैलंसिंग दो कि बडय ठीक्टी तो यह हमारे पास में थीन प्रोटोकोल सा जो कि हम लोग यूजग करके मल्टिपल फीजिकल गेटवेश और गेटवेश करवा कि एक सिंगल वर्चुल गेटवेश बना सकते हैं बात आगी समझ में तो हम लोग इन प्रोटोकोल के बा सब्सक्राइब करते हैं समंद आ रहे हैं मेरे बात तो सबसे पहले नुब बात करते हैं एक सार्पी के बारे में तो हैडिंग डालो एक सार्पी तो हम लोग एक सार्पी यूज करके मल्टिपल फीजिकल गेटवेस को एग्रिगेट करवा सकते हैं कि इसमें लिखो इस इसको अब प्रोप्रेटरी प्रोप्रोप्रेटरी प्रोप्रोटोओलाइं एसका क्या मतलब हो है चिस्को में आइसा भी सब्सक्राब्षय कंद secretsised और इन दोनों फीजिकल गेटवेस को हम लोग एग्रिगेट करवाना चाह रहे हैं एचसर पी यूज करके तो नों सिस्को के ऊपर आपको एचसर पी की स्पोर्ट मिलेगी नहीं तो आप यहां पर एचसर पी यूज नहीं कर पाऊगे एचसर पी कभी उस कर पाऊगे जब है तब ही आप इन दोनों फीजिकल गेटवेस को क्या करवा पाऊगे एग्रिगेट करवा पाऊगे बात आ रहे हैं मेरी समझ मैं ठीक है इसे में लिखना है इसका एक हेलो टाइमर होता है त्री सेकेंट हैं कि फेयर आपने मैसेजसे फ़ेजती है वे इसके अंदर वो अपनी इंफोर्मेशन बेश करेंगे आ फ्री सेकेंड है इन मैसेज में न प्यांशन जाएगी हुकि इसका अर्षक्ति है अपनों होता है वो कितना होता है इसका एक hold down timer भी होता है जो कि 10 seconds होता है तो जो सामने वाले के जो हेलो को hold करके रखेगा वो कितने time के लिए hold करके रखेगा 10 seconds के लिए hold करके रखता है ठीक है इसी में लिखना ये एक UDP port number यूज करता है कौन सा 1985 UDP port number यूज करता है 1985 ठीक क्लियर इसी में में इंजिन करना UDP port number यूज करेगा 1985 और एक ये मल्टी कास्ट एड्रस यूज करता है जो भी अपने मैसेश बेजेगा उनको क्या करेगा मल्टी कास्ट करेगा और मल्टी कास्ट एड्रस क्या यूज कर रहा हता है वो 224.0.0.0 क्या होता है 102 102 102 यह होता है न यह मल्टी कास्ट में करता है यह टू ठीक है और बाइडिफोल्ट इसके अंदर जो प्रियोरिटी जो होती है वो कितनी होती है बाइडिफोल्ट जो रहती है कितने होती है 100 होती है अब बात करेंगे प्रियोरिटी क्या है उसके बारे में ठीक है बाइडिफोल्ट प्रियोरिटी 100 होती है और इसमें जो ट्रैक जो होता है वो इन बिल्ट होता है इसमें और ट्रैक के अब हम लोग बात कर लेंगे ठीक है ट्रैक इसमें इन बिल्ट रहेगा और बाइडिफोल्ट डिक्रिमेंट डिक्रिमेंट की स्पेलिंग क्या होती है यह होती है बाइडिफोल्ट डिक्रिमेंट इन प्रियरिटी इस है टेन बाइडिफोल्ट प्रियूरेटी में डिक्रिमें टैन होता है यह क्या है यह भी हम लोग बात करेंगे और यह मापक 이제 Passport कि मैज़े डिंट तरह यूज कर रहा होता है कि एक कि विर्च्ट वेर्ट वर्ट्फोल मैग अडरस यूज करते हैं ऱ लिए रप Lan Labs मेट वेर्ट उतलग स्मत बॉलो यह को वर्च वेर्ट छाइब प्रूज करता है जो कि क्या रहता है आपका 0000.007C 00C07 और अब एसी डबल एक्स डबल एक्स में क्या रहता है वह लोग बात कर लेंगे आप ग्रूप आइडी रहती है यह क्या रहती है यहां पर ग्रूप आइडी ग्रूप आइडी के बारे में लोग बात करेंगे ठीक है और इसमें जो आप मैक्सिमम जो ग्रूप बना सकते हो कितने बना सकते हो मैक्सिमम आप ग्रूप बना सकते हो 02255 मैक्सिमम आप ग्रूप बना सकते हो इसमें ठीक है और यह जो है वो ऑथेंटिकेशन को स्पोर्ट करता है इसमें ऑथेंटिकेशन दो टाइप की होती है एक तो होती है इसमें प्लेन टेक्स्ट और एक होती है अधिए फाइव ओथेंटिकेशन यह दो अधिकेशन को स्पोर्ट करता है और इसमें मैंचिन करना बाइडिफोल्ट अधिए प्रियम्शन जो होती है यहां पर वो डिसेबल होती है एक प्रेक्टिव रॉटर प्रेक्टिव रॉटर बाइडिफोल्ट प्रियम्शन क्या होगी डिसेबल होगी यह हम अभी इनके बारे में सारा वी डिसकस करने वाले हैं ठीक है इसमें एक डिसेबल स्टेट होती है एक इनिट स्टेट होती है जैसे एस्टीपी के अंदर स्टेट होती थी ना पोर्स की वैसे यहां पर भी क्या रहती है इसके स्टेट से रहती हैं कितनी होती हो वह कौन-कौन ची अपक्राइब अ कि आल्याय यह ना लेट कि ना हम पहले for one group only one device can be in active state and one device can be in standby state other will remain in listen state write down कर लिया या इस में घ्राइड़ाइं कर लिये इसक्ट आइ कि चलो इसको समझ लेते हैं आभी हम लोग तेरा इक हमारे पास में तीन राउटर है और वन हैक इसाहर एक आटू यह दोट वन डोट वन इसका रहेगा 192.168.1.2 and 192.168.1.3 यह इनके फीजिकल गेटवे हैं है ना तो हम लोग यूजर्स को इन में से किसी एक का गेटवे क्या करवा देंगे प्रोवाइट करवा देंगे ठीक है लेकिन अगर यह गेटवे डाउन हो गया फिर अब होगा क्या यहां पर अब होगा क्या इन इन तीनों गेटवे में से एक गेटवे क्या बनेगा एक राउटर क्या बनेगा आपका एक राउटर आपका स्टेंडबाई रहेगा और बाकी रिमेनिंग जो भी राउटर होंगे आपकी किसमें रहेंगे लिसन स्टेट में रहे स्टेंडबाई में और यह राउटर किसमें चला गया लिसन स्टेट में ठीक है तो अब हमने इन तिनों आईपी को एग्रिगेट करके एक वर्चोल आईपी बनाया था वो क्या बनाया 192.168.1.100 तो यह आईप अडरस कोम्निकेशन किसे होगा उसी से होगा एक्टिव रॉटर से ही सारे यूजर एक्टिव रॉटर से क्या करेंगे क्योंकि यह यह आईप टाउन हो गया तो यह रॉटर जो है क्या बन जाएगा वह बन जाएगा एक्टिव कि यह डाउन हो चुक है न तो फिर यह किश में चला जाएगा यह चला जाएगा स्टेंड़ बात आ रही है मेरे समझ में तो आप लोग बात करते हैं एक्टुव इन्में से बनेगा कुंसा हमने तो चलो वैसे डिसकस कर लिया यह राउटर एक्टिव बनेगा तो एक्टिव बनने के कुछ इसकि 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 इसके हिए और कि यह राउटर के कुछ इसकर जाने होगि है और priority ठीक है सबसे पहले वो highest priority को देखेगा जिसकी highest priority होगी वो क्या बन जाएगा active बन जाएगा अगर priority same है priority tie हो जाती है तो then वो क्या चेक करता है highest IP address जिसका IP address क्या होगा highest होगा वो router क्या बन जाएगा वो router हमारा active router बन जाएगा समझ में आ रही है मेरी बात तो यह उलेक्शन क्रैइट इरिया होते हैं कि इसके एक्टिव राउटर के बी और सेलिए स्टेंड राउटर के बी तो लाइक हमारे पास में तीन राउटर थे और वन राटू एंडर अर त्री और इस राउटर कि प्रियोरेटी कितनी होगी 100 इस पर भी कितनी है 100 मैंने क्या बताए था प्रियोरेटी सभी पर क्या होती है बाइडिफोल्ट 100 होती है ना और इसका IP address क्या है लाइक इसको IP configure करा हुए इसके लैन इंटरफेस पर यह इसको लैन इंटरफेस को आई पी दिया हुए और इसके लैन इंटरफेस को आई पी दिया हुए हमने 192.168.1.3 ठीक अब इन तिनों फीजिकल गेटवेश को हम लोग एग्रिगेट करके एक सिंगल वट्सुल गेटवेश बना देंगे ठीक है तो इन में से एक रौटर क्या बनेगा एक रौटर बनेगा एक्टिव यसकी प्रियूरिटी हाइर है कैसे पता चलेगा या किसका IP compare highest है एक किसका याट लोवर है तो हर एक router क्या करते हैं एक Hello message generate करते हैं और hello message में क्या information रहेगी उसकी priority और उसका ip address 192.168.1.1 तो इसने हैंड़ोगर कर देगा layer 4 को layer 4 पे किसको यूदिप को layer 4 मैसेज रिसीवा लेर पोर यह अपना एड़ करेगा जिसमें डेसिटिनेशन पोट नमबर क्या ड़ाइड कर देगा और यह इसको कर देगा किसको लेयर टू को लेयर टूपे क्या एक पैकेट और यह क्या एड़ कर देगा इसके साथ में अपना एक इथरनेट हैटर सोर्स मैंडर कर देगा एक और अपना इसको फॉरवर्ड करेगा स्विच इसके कोपी कांपे बेज़ देगा ना तो इन दोनों राउटर को जब यह मैसेज रिसीव होगा तो वो क्या चेक करेगा पहले लियर टू इंफॉमेशन ओपन करेगा दोनों राउटर ओपन करेंगे उन में डेस्टिनेशन मैंग अडर्स क किसको यह यूड़ीप पॉर्ट नमबर किसके लिए यूज होता है तो इन दोनों राउटर के उपर एचसर पी की सर्विस क्या हो रखी होगी इंस्टॉल हो रखी होगी अरे एचसर पी को हैंड़ोवर कर देगा एचसर पी सेलो मैसेज को ओपन करेगा उसमें उसको प्रिय दो मैसेज हो है यह जा रहा होगा अफ्टर एवरी थ्री सेकंड यह राउटर जन्रेट कर रहे होते हैं और इंफोर्मेशन को कितने टाइम के लिए करके रखेंगे तो यह यूड़ीप पोर्टमबर यूज करता यह मैक अड्रस यूज करता और यह प्रियर डिफोल्ट होत यह होगा है क्योंकि उसका आहीड है तो यह क्या बन जाएगा एक्टिव और यह क्या बन जाहेगा यह बन जाएगा यह बन जाएगा स्तेंट बाय और है कि क्या आपट यहीं बनें को अक्टिबर यहां पर कूν बनता है आर similarities वने बात आगी समयं का लेकिन यह विक तब क्या होगा कि आर 1 डाउन हो गया सोरी और थ्री डाउन हो गया तो एक्टिव बन जाएगा है मुँए और और बन जाएगा और येट क्या बन जाएगा स्टेंड भाइ और जैसे आब आर 3 अब पाता है तो अब क्या होगा नहीं एक्चि डि एक्टिव रॉटर के लिए यहाँ पर प्रिम्ट्रिये मुत इसका मतलग क्या हुआ एक बार इस जो रॉट्र एक्टिव बन गया वह तब तक अपना रॉल नहीं छोड़ेगा जब तक वह रॉट्र डाउल-णहीं हो जाता ह। अगर rested क्या है इसेबल है या फिर आप यह माल लो कि एक बार जो रॉक्टर डाउन नहीं हो जब तक वह रॉट्षा तो समझने आरी है मेरी बाट है क्या वह लोगिया क्या है प्रे यहां पर भी डिफोल्ल्ट क्या उती एक्टिव राउटर के लिए इसका मतलव क्या है एक बार जो राउटर एक्टिव बन गया वो बन गया अब एक्टिव राउटर के लिए election दुबारा नहीं होगी चाहे उसका दूसरे राउटर का IP address highest हो चाहे उसकी priority गया हो highest हो एक बार जो राउटर एक्टिव बन गया वो बन गया वो अपना रोल नहीं छोड़ेगा मतलो दुबारा election नहीं होगी कोई और राउटर बोलता भी है न कि हाँ वही मेरी priority के highest है वो राउटर एक्टिव नहीं बनेगा जो एक बार राउटर एक्टिव बन गया वो बन गया election दुबारा नहीं होगी अगर election दुबारा करवानी है तो आपको क्या करना पड़ेगा यहां पर preemption को enable करना पड़ेगा अगर preemption है enable अगर preemption क्या है enable तो election जब मर्जी हो सकते है कि हाँ बई मैं भी क्या बनूँगा मैं एक्टिव बनूँगा मेरा IP address या मेरी priority क्या है हाई यह स्टैन बात आ रही है मेरी समझ में ठीक है हंजी क्या समझ में बताओ एक बार क्यों होता है election क्यों हो रिजन क्या है उसका इतनी चीज़ क्लिए है सबको ठीक है कोई बात के आप करो आपने करना ली आर वन आर टू आर थ्री ठीक है इस पर प्रियोरिटी कितनी है और इसका इप कितनी है और इसका इप कितना है 192.168.1.1 और इसका इप कितना है 192.168.1.3 कि हमने क्या डिसकस किया था कि जो एक्या सर पी के अंदर एक्टिव राओटर कौन सा बनेगा एक्टिव राओटर वो बने इसका प्रियोरिट्य थाइस्त होगी या प्रियोरिट्य सभी की सेम है तो जिसका इप हाइस होगा वो क्या बन जाएगा वह मधा यह यह इसक कैल था आम ने तो एक इनेबल और हम लोगो कर रहे ही अगर मैं तैन diagonal है अगर मैं बिदीट होगी यहां पर मैं टैन एटिन सेटूंड यहां सभी हज़ा अरफिर पर क्या बने क्या कव off क्या करते हैं मैंने अर अधिया किया अगर 10 जिए चालेंड का फेट ओइसके बास में कोई दूसरे राउटर से hallo message receive नहीं होता है तो यह बन जाएगा active like for example अगर election होती है प्रा मेर्स्टर की जो election होती है उसमें क्या होता है उसका एक टाइम होता ना कि इस टाइम वोटीं होगी ठीक है एक टाइम एक होता है कि इस time क्या होग वोटिंग होगी वोटिंग उसके बाद होती है और जिसके पास मैं हाइस्ट वोर्ट होते हैं वो क्या बन जाते हैं फ्राइम मिनिस्टर बन जाता है ऐसे ब्लाइक पिरियेड अनुद नहीं स्कों कुल गरूई नहीं उन दोनों में से कि यह बन जाएंगा मैं अगले ल अगले पांट शाल तक वह बन जाएंगा टेंगा मेरी बात हा रिया थिक पर रहे करने के बाद में एक टाइम पीरियेट होजा है यहां पर टैन सेकंड का ठीक है यह 10 सेकंड का वेट करेगा अगर 10 सेकंड के अंदर अंदर किसी दूसरे राउटर पे आप एसे सार्पी नेवल करोगी तो इसको हो जाएगा है ना तो यह इनके वीच में यह एक्टिव नहीं वेट है 10 सेकंड का वेटर किया 10 सेकंड के अंदर बाकी और धुसरे राउटर पर हमने ईसे सार्पी में इवल किया किया नियहकर चुअ नहीं शेक में बंग तेस्याफ्त अपर मैं वह आपके जो डिसेबल जो राउटर एक बार एक्टिव बन गया वो बन गया वो अपना रोल तब तक नहीं छोड़ेगा जब तक वो डाउन नहीं हो जाए इस राउटर को कोई और राउटर चैलेंज नहीं दे सकता इलेक्शन के लिए समझ में आरी मेरी बात तो अब मैं जैसे ही दूसरे राउटर पे एस रपी इनेबल करता हूँ तो यह क्या बनेगा अब यह बनेगा अब स्टेंड बाई बात आरीए मेरी समझ में और मैंने 10 सेकिंड का वेट किया और मैंने 5 मिनट का वेट तो यह अपने आपको एक स्टेंड बैक ले जाएगा किसमें और यह क्या बन जाएगा से इसेंट बाई के लिए प्रेम्शन क्या होते है बंगा दिफोल्ट होती है जब वे जा बात अगी समझते ऑका अब क्या हुआ लाइक आर वन क्या हो गया आर वन क्या हो गया डाउन हो गया अब आर वन डाउन हो गया तो अब एक्टिव कौन बनेगा मुझे बता दू अब आर वन जो है वो क्या हुआ वह अप आया तो आर थ्री क्या रहेगा अब एक्टिव ही रहेगा क्योंकि अब यह कब तक एक्टिव रहेगा जब तक यह डाउन नहीं हो जाता और अब आर वन और आर टू के बीच में इलेक्शन होगी किस के लिए स्टेंड वाई के लिए और विनर कौन रहेगा आर टू ही रहेगा और यह किस में चला जाएगा लिसन स्टेट में बात आगी समझ में और अब अगर यह राउटर डाउन हो जाता है तो एक्टिव कौन बन जाएगा स्टेंड वाई ना और आर वन क्या बन जाएगा अरे एक्टिव रटू बन जाएगा और स्टेंड वाई कौन बन जाएगा और अब आर थ्री आता है तो अब क्या होगा अब इलेक्शन होगी किस के भी समें आर वन और आर थ्री के भी समें किस के लिए तो यह राउटर क्य क्या बन जाएगा क्योंकि स्टेंड बाइर राउटर के लिए प्रेंशिन क्या होती है इनेबल और यह किसमें चला जाएगा लिसन स्टेट में बात आगी समझ में इसमें किसी को कोई डाउट अगर विदिन टैन सेगंड सभी राउटर पे आप क्या करते हो एक सार्प इनेब कि बात आगी समझें क्लियर हैं इस की की बात कर रहे हैं यह कि इनेबल करोगी अपनी कर है कि कि इतने चीज़ मैं इसमें किसी को क्य डाउट सारे राउटर सारे राउटर किसके लिए अपना अपना ठीक है इतनी बात आगे समझ में इसमें किसे को कोई डाउट अब हम लोग एक काम करते हैं अब मैं प्रियम्शन कर देता हूं क्या इनेबल अगर अब देखो होता क्या है लाइक पर एक्जामपल मेरा स्नेरियो कुछ इस तरह का है आर वन है हमारे पास में आर टू है और आर थ्री है आर वन पे ना हमने लाइन ले रखी है एट एम बीग और आर थ्री पे हमने लाइन लिए है कितने की वन एम बीगी तो मुझे बताओ एक्टिव राउटर कौन बनना चाहिए आर वन क्या बनना चाहिए एक्टिव बनना चाहिए न इस पर प्रियरेटी कितने है वाई डिफॉल्स अभी पे 100 और आईपी क्या इसका 192.168.1.1 औ और यहां पर आईपी क्या है 192.168.1.3 तो एक्टिव कौन बनना चाहिए इस केस में आर वन जो है वो क्या बनना चाहिए एक्टिव बनना चाहिए तो अब आप क्या करोगे लाइक अगर मैं यहां पर प्रियंप्शन करते तो ऑब तो अब किया होगा अब आभी अभी मुझे बताओ एक्टिव कौन बनेंगा इन में से अगर मैं भी लाइक मैंने और फिर मैंने इन दोनों इस राउटर पर इनेबल किया और मैं थोड़े टाइम बाद में इस राउटर पर इनेबल करता हूं तो यह अब क्या बन जाएगा स्टेंड बाई और यह किसमें चला जाएगा लिसन सेट में क्यों क्योंकि स्टेंड बाई की इलेक्शन जब मर्जी हो सकती है क्योंकि स्टेंड बाई के लिए प्रेंप्शन क्या होती है इनेबल ठीक है हमारे एक्टिव राउटर कौन बन गया और आर वन बन गया और आर वन डाउन हो गया तो अर्थ्री क्या बन जाएगा एक हो और रेटतु क्या बन जाएक है यह कर्त लेकिन अर्था नहीं मत्या मत IS चीए cri 대學 और स्टेंड वाई मिलब आरवन की एप सेंज की अंदर एक्टिव कौन बनना चीए उराटल एक्टी बनना चाए न तो आड़ उमाधीर होना चीए तंव लोग क्या करसकते हैं यहां पृूर्टी चे Refesक्ते ना प्रियुर्टिक उसेड्ट कर देंगे इनकी सेमां मैंने प्रियुर्टी कर दी कितनी 510 और यहां पे प्रियुर्ट 2020 और यहां पर प्रियुर्ट कर दिए इस डहां लौन बनाथा चाएा और वन और यह क्या बन जाएगा stand by और ये किसमें चला जाएगा listen state में और हमने preemption क्या कर दी हुई है enable preemption क्या कर दी हुई है अब enable कर दी हुई है तो अब अगर ये router down हो गया तो active कौन बन जाएगा मुझे बता दो R2 active हो जाएगा न और R3 क्या हो जाएगा stand by और ये router अब जैसे ही अब पाएगा तो क्या होगा अब preemption enable है ना अब कोई भी router जब मर्जी चैलिंज दे सकता अब अब अपना ये hello message बेज़ेगा उसमें priority highest लग क्या आईगी ना तब ये router क्या बन जाएगा अरे priority हमने क्या कर दी preemption हमने क्या कर दी enable तो ये क्या बन जाएगा वापिस से active और ये वापिस से क्या बन जाएगा stand by क्योंकि इसके लिए stand by के लिए preemption तो क्या थी पहले से enable थी और ये किसमें चला जाएगा listen state में तो अब communication वापिस से कहां से होता रहेगा R1 से बात आरी है मेरी समझ में क्लिर है ये चीज़ क्योंकि यह हमारा R1 क्या है कि यह हमारा प्राइमरी लिंक है यह डाउन हो जाए तो आर टू एक्टिव बन जाए बट यह जैसे आप आई वापिस से वो बात करते हैं मैंने प्रियम्शन क्या कर दी इनेबल प्रियम्शन क्या कर दी इनेबल बट इनकी जो प्रियोरेटी जो है वो डिफोल्ट यह कितनी पड़ी है 100 पड़ी हुई है प्रियम्चिन इनेबल है प्रियोरेटी कितनी है 100 और आई पी कितना इसका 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 इप क्या है 192.168.1.1 192.168.1.2 और इसका इप क्या है 192.168.1.3 एक्टिव कौन सा वनेगा इन में से मैंने विदिन 10 सेकिंड अभी क्या कर दिया अच्छे सार्पी इनेबल तो यह एक्टिव बन जाएगा यह किसमें चला जाएगा स्टेंड बाइ में और यह किसमें चला जाएगा अब यह राउटर जैसे ही आपका अप आते ही तो अब क्या होगा आर थी को क्या बनना चीए एक्टिव बनना चीए न बट प्रियम्शन तभी काम करेगी जब आपने प्रियोरेटी कॉन्फिगर करेगी हाइस्ट आईप अड्रस को देखके प्रियोरेटी काम नहीं करेगी किसके लिए एक्टिव राउटर के लिए तो अब एक बार जो रा किसको गंचिटर करता है समझ में आगी बाद एक्टिव राउटर के लिए तो अब क्या होगा मुझे बता दू एक्टिव तो यह रहेगा बट स्टेंड वाय राउटर के लिए तो आई पीव भी काम करता ना वो अरे तो यह किसमें चला जाएगा लिसन में तो अब आप चाह कि प्रेवरेटी कॉंफिगर करनी पड़ेगी कि समझने आगी बात इतनी इसको इंप्लिमेंट करके देख लें इतना तो अब इसको इंप्लिमेंट करने के लिए मैं टॉपलोजी बना लेता हूँ कि अब आरवन अब आटू एंडर फी तिन राउटर ले रहा हूं ठीक है और इसको आप लोग आएसपी मान के चल लेंगे ठीक है न और यह हमारे पास में एक स्विच्ट कनेक्टड है और स्विच्ट के निचे यह एक लाइन यूजर है एक लाइन यूजर बहुत है ना ठीक और यह है यह हमारे आगा सैब की और यह हमारी जो स्विच्ट के साथने इंगमे ऌर सब्स के साथ में एंड यूजर बनुंट भी मेंaty इसका का इस सींबल महीं इसका तार कि इस इसका मैंने क्या कर दिया चीच थिक कि इतनी चीज़ क्लियर है यह इनके इंट्रफेस्ट है इसका होस्त नेम भी चेंज करते हैं इसको बोल देते हैं होस्त है यह और इसको बोल देते हैं यह थिट रिख और यहां पर एक बना लेते हैं उसको माण लेते हैं यह गूगल का अब्सक्राइब रसाइस ना है न समझ में आ रही मेरी बात तो इन दोनों के भीस में ऐडाई पेयर तो यूज़ करना पड़ेगा एक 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 नेट्वरों की उसका नहीं कर लेंगे 11.1.1.0-24 नेट्वर्क ठीक है और इन दोनों के भीस में नेट्वर्क यूज़ कर लेंगे 22.1.20 और इन दोनों के भी इसमें नेट्वोग यूज कर लेंगे क्या 33.1.1.0 और यहां पर यह जो हमारा लैन जो इतना जो यह पार्ट है हमारा यह लोकल एरिया नेट्वोग का पार्ट है ना राउटर के लैन तो पहले काम करते हैं हम लोग पहले आई पी अधर्स वगरा कुंफिगर कर लेते हैं इसके बाद में बात करते हैं इसको मैं देदूगा कि आवन डोट वन डोट टू और इसको देदेंगे वन डोट थी कर दो कर दो तो आरवन पर आजो पहले आरवन के वैन इंटरफेस पर देदेंगे इलेवन डोट वन डोट वन डोट वन डोट वन डोट वन और तू के वैन इंटरफेस पर त्वेंटी डोट वन डोट वन और इसप्ट पर तू ठीक है ना तो इंटरफेस एट वन डोट वन डोट वन डोट जिडो आई पर इस जो हुआ इन दो चलिट गैंना इन्ट एंट इन्ट तो रगलत। यह इन्ट बैस यह रोनड बैस्ट टुक दो नो शट्ट जो इन्ट। सिर्ल सिए लुन जरोगंट ऑजयरी टारिवी हिए टुक्रैसी टुक्ट गइसे पहए पहला किसल इन्ट टो आप्टीड है मुझल अज 192.168.1.3 255 55 55.0 exit interface serial 1 by 0 33.1.1.1 255 255 255 255.0 चलते हैं आएस पीपैं इंट्रफेस इस्डियाल वन बैसिरो पर गाई भी देना 11.1.3 2 दो दो फर वन डोट वन पे विट्टी टूट-गूर वन डूर्ट-वन डूर्टू लुक एक बनाना था हम नहीं आप फिक्या देदेते हैं एट दोट डोट डोटेटो टोटेट टूटेट टूट टूटिकट फफ़फटेफफफई तूट पफूंट पाइड़ तूट फ अब इस लाइन यूजर को भी एक आई पी देदें हम लोग को भी आई पी आसाइंग कर देज़ा इंटरफेस इथरनेट वन बाइप जिरो को मैं एक आई पी दे दिया किसी को कोई प्रोब्लिम इसमें और यह पर काम करो इस पे नो शटडाउन और एकजिट नो आई पी रहा हूं लाइक 192.168.1.1 मैंने इसको क्या दे दिया इसका डिफोल्ट गेटवे दे दिया हमने इतनी चीज़ क्लियर है अभी अब बुल जाओ थोड़े टाइम के लिए ठीक है और अब इस यूजर ने ISP से कम्मुनिकेट करना है तो यह अपने गेटवे के पास में आए इस पीर आज़ो नेट्वोट जिरो जिरो किसी को कोई प्रोब्लम इसमें अब मैं आर्टू पर आ जाता हूं आरवन पर भी क्या वह दो राउटर एज़्यार पी वन हंडडर नो ऊंड़क क्या जिरो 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 एक इस इंटरफेस पर भी हलो में अन्योड़ो यह ये जो ISP से जो ये prefix की information आ रही है वो सिरफ ISP से रिसीव होनी चीए ना ये इसको भी तो देगा ये आर टू फिर इसको यहां से भी तो शेयर करेगा है ना तो इन link के उपर LAN interfaces को हमेशन क्या बनाते हैं पैसिव इंटरफेस बनाते हैं ना CCNA में पढ़ा होगा ना तो इसको हम इंटरफेस पे कोई भी हरो मैसेज ना सेंड करे ऊवर ना ही कोई अपडेट मैसेज जोवर्ड करे और ना ही रिसीव करे रहे ना दूसरे के डेवर बन जाएंगे अब ऑरवन के पास में रूट आ रहे हैं ना कौन सा एट डोट डोट वाला आ रहें ना वाया आएस्पी न तो अगर इस लैन यूजर ने इंटरनेट से कॉम्निकेट करना है देखना मैं पिंग करता हूं किसको कॉम्निकेट कर रहा है ट्रेस रूट करके देखें किसके तरू जा रहे है एगर डाउन हो गया फिर अगर यह लो आर मानकी यह Parents विल्ट यह ड्कर तरह बारेबिक अब आपको गेट वे क्या करना पड़े गा चैंज करना पड़ेगा आपको मैनली हर एक यूजर पर जाना मड़एगा और उनको गेटवे सेट करना पड़ेगा या फिर का सेट करना पड़ेगा या फिर से या आरवन हमारा वापी से अप आएगा इंटरफेस इथरने टूबाइक जिरो नहीं गया वो दिया जैसे वापी से अप आया अब यह यूजर हमारा किसे यह एक एक लिंक था और यह हमारा बैक अप लिंक था जो कि हमने ले रहा था फोर एम भी गा तो जब यह अब आजए तो आपको इन सभी वॉस्ट पे जाना पड़ेगा और इसके आप आने के बाद में आई पी डिफोल्ट गेटवे आपको वापड़े से चेंज करना पड़ आपड़ेंगे तो बार-बार आपको gateway क्या करने पड़ेंगे चेंज करने पड़ेंगे यह तो प्रोब्लम थी न तो मुन क्या करेंगे अब इन सभी यूटर पर ती न यंशे अरप तेर्ट पी ने लेन करके यह तिनों जो फुजिकल ईडर्स थे जो फिजिकल गेटवे इ हम लोग समझ में आरे मेरी बात तो यह कैसे करते हैं वो बात करते हैं तो पहले चलते हैं किस पर रहा इस होस्ट को हम लोग फिर डिफॉल्ट गेटवे किसका देंगे कि 192.168.100 वाला बट अभी क्या मैं कॉम्निकेट कर पा रहा हूंगा क्या क्योंकि यह अभी तक कोई एक्जिस्टेंस में नहीं है ना समझ में आरी बात तो यह कॉम्निकेट नहीं कर पा रहा हूं तो अब हम लोग एक काम करते हैं अब तीनों राउटर पर हम लोग करें पर ये गडिवा करने के लिए हमारे गेटवें ईटट वेंटर्फेस कोन है कि 20 जो हूंरा हमारा गेट भी घ्लाव स्पेंडन पर प्रिक्रत कर लिए युजरा उपर हमारा सबहीब करना पड़ेगा नंबर्ब्र का नंबर क्या था मैंने बताया था जीन雏 देखे 255 यूज कर सकते हैं न मैंने ग्रूप नंबर क्या यूज कर लिया वन और यह ग्रूप नंबर सभी पर क्या करना पड़ेगा सेम यूज करना पड़ेगा यह ग्रूप नंबर हम लोग सभी पर क्या करेंगे सेम यूज करेंगे तो मैंने ग्रूप नंबर वन यूज कर क Giright कर लो और देख लो कमया होगे कया टेंशी कर दिया क्या तक आद रट रफ कर दिया था तक कि मि ऑट ए यह राउटर देखना क्या बना पहले स्टेंडबाई मना और फिर किसमें आ गया रिजय कुए ड्रीश uh तो stand by command चलती है शो stand by command चलेगी यह क्या बता रहे स्टेट इस एक्टिव और यह स्टेट दो बार इसकी चेंज हुई है अभी ठीक है कोई दिखकत नहीं है जो हमारा वर्चुल आईपी जो हम लोग यूज कर रहे हैं वो क्या यूज कर रहे है 192.168.1.100 यह एक एक्टिव व आगर गृप नंबर क्या देते है? 10 देते है तो क्या उठा लेता? 0 A.抹ट देशिमल नंबर होते है ना यह यह एक्जाडेसिमल नंबर होते है ना तो जीरो ए उठा लेगा समझ में आरी है मेरी बात अगर ग्रूप नंबर दिया है कितना 255 तो क्या उठा लेगा यहां पे एफ एफ अरे समझ में आरी है ना बात तो यह इसने अपना एक्टिव वर्च्वल mac address क्या कर लिया set कर लिया और local virtual mac address क्या इसका यह यह ना और देखना hello timer कितने है hold down timer कितने है और यह next hello कितने time में बेजने वाला था by default preemption क्या है active router कोन है यह router active है stand by कोन है unknown क्यों है क्योंकि अभी तक हमने किसी वो router पे hsrp enable किया ही नहीं है ठीक है और by default priority कितनी है 100 और देखना यह hsrp का name उठा लिया इसने अपने मतलव अगर name आप manually भी define कर सकते हो अगर manually define नहीं करोगी तो hsrp interface का name और number और group number यह इसने क्या उठा लिया होता है इसका by default इस तरह से एक ग्रूप का name उठा लिया होता है हम लोग change करना चाहिए तो उसको change कर सकते हैं चलो ठीक है कोई problem नहीं है तो अब मैं अगर communicate करता हूं इस user से mapping करता हूं कि इसको एड़ोट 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 को आपको आप यहां पर क्या बोल दोगे यहां पर क्या बोल दोगे स्टेंड बाइवन आई पी वन आइंटी डोट 168.1 डोट हमारा वर्चुल आईपी और तुम देखोगे इसका इड़ोट एड़ोट एस्टिल यह राउटर क्या बनेगा क्यों क्यों कि प्रेंप्शिन क्या है यह से बन तो वेट कर लो यह 10 सेगंड का वेट करेंगा अजय क्या बन गया मिश्टेंड बन गया न चेक करने तो शो अरे शो स्टेंड बाइब करें यह स्टेट क्या दिखा रहे है और ग्रूप नंबर वन दिखा रहा है नहीं स्टेट क्या एक है गारें सेट इसके ठीक है और यह हमारा वर्चुल है लॉवर्चुल मैख़त है अ 무리त रहें इसका लोकल व्ther.나 कैसी ठीक है यह एक्टिव राउटर के लिए डिसेबल बता रहे है ठीक है एक्टिव राउटर को ने उसकी प्रेयरेटी कितनी है ठीक है और वह एक्सपायर होजएगा कितने सेकंड में अगर इतने सेकंड के अंदर अंदर उसने नेक्स्ट हेलो नहीं भेजा ठीक है और स्टेंड राउटर को ने और इसकी प्रेयरेटी कितनी है अब मैं चलता हूँ आपपी से आरवन पे शो स्टेंड बाई एक्टिव यही है ना अभी और एक्टिव को ने लोकल स्टेंड कि इतने टाइम के बाद में अगर इतने टाइम के अंदर अगर इसके पास में हैलो मैसे रिसीव नहीं वाकिस से स्टेंड बाइर राउटर से तो उसको क्या कर देगा एक्सपायर समझ में आगे बात और यह इसकी खुद की लोकल क्या दिखा रहे है तो अभी भी कॉम्वि से ज्यादा हुच जुका है ना इंटरफेस इथरने टूबाइ जिरो पर गया और मैंने क्या वोला स्टेंड बाइ वन और मैंने आइपी क्या यूज कर लिया वन नाइटी टूट वन सिक्स्टी डूट वन रोट वन हंड़ना जैसी आइपी यूज करता हूं अभी देखना यूज की आइपी तो इसका भी यस ता यह क्योंकि प्रेंप्शन क्या थी डीसेबल थी एक बार आट रावक्टि वन गया हों बन गया ऐसनी में लोग मैसेज़ बिए चलना आरगडा को सब्रक्रणा कर दिया बात यह अर्वन सब्सक्राष किश् buzzing स्टेंट बाई यह एक्टिव है स्टेंट बीढ़ कों है आ कि आर प्रीरे आर थ्री आना Приसे पाइय आ इर टू पे चलण चो स्टैंट है यह किसमें अक्टिब को ने स्टैंट बैकों है और थ्री ठीक है और थ्री पे चलना शो स्टेंड बाई देख न यह किसमें एक्टिव कौन है और स्टेंड बाई कौन है लोकल अब मैं और वन से करता हूं तो कॉमिकेशन कहां से हो रहा होगा इवन इसके पास में और हां एक और मैंने चीज़ बतायती है यहां पर एक वर्चुल गेटवे भी होता है ना वर्चुल मैक अड्रस भी तो कैलकुलेट करता है तो जब इस यूजर में इंटरनेट से कॉमिकेट करना है तो यह आर्प जो जनरेट करेगा किसके लिए जनरेट पर तो यह राउटर क्या करेगा अपना मैक अड्रस देगा और अपने मैक अड्रस के अंदर कौन सा मैक अड्रस देगा इस इंटरफेस का मैक अड्रस देगा क्या नहीं जो वर्चुल मैक अड्रस था है ना तो देखना और वन पे आना इस होस्ट पे आना शो आर्पने 100 का मैक अड्रस वो वर्चुल वाला मैक अड्रस है ना समझ मैं इक बात इतनी चीज़ क्लियर है तो सारा का सारा कॉमुनिकेशन कहां से हो रहे हैं आरवन से अब आगर आरवन हो जाता है डाउन इंटरफेस इथरनेट को मैं जल्झेया किया कर दिया शट डाउन तो अब मुझे बता एक्तिव बनेगा अर्थ्री एक्टिव और ये क्या बन जाएगा देख लो फटू पर चलना यह क्या हो चुक है अब मैं कॉमुनिकेशन करता हूं और यहां से और यह कॉमुनिकेशन किस्किंट कर रहा देखना और थ्री के तुरू करने लग्या समझ में आरी है मेरी बात ठीक है बट यह जैसे अब आप पाएगा और वन अगर वापी से अब पाता है नो अब यह क्या बनेगा बतानू मुझे हाँ यह यह देखना यह क्या बन रखा है ऐक्टिव यह क्या ए श्टिन बाय और यह स्टेंड बाय के लिए और यह यही राउटर के रहेंगा न किसक लिए श् Elevenबाय के लिए खें धरार र्ऻकाई तो देखना थरी आर वन जो क्या है आरवन क्या है यह किसमें है इतनी चीश समझ में चलो बेकाम करता हूं आर्थी को डाउन कर दूंँ अभी आर्थी को डाउन करूंगा तो एक्टिव कौन बनेगा आर्टु एक्टिव बनेगा देखना मैं इंटरफेस इथरनेट टूबाइज जीरो को मैं जैसे शट करता हूं तो अब सित उसके उपर बाद में आएंगे डि मांके चल रहा हूं कि अभी रोट राउटर हो रहा भी क्या डाउन हो रहे है इसी बहुतर यह लोग्त ही था घ्र कर दो अčैकर आप लेक्टिव देखना आर्ट्व क्या बन गया एक्टिव और रवन क्या बन जाएगा तो अब इसका कॉम्निकेशन किस के दूरू हो रहा होगा अब आर्ट अब आर्ट्री अप भी आ जाता है अगर इंट्रफेस इतरनेट टूबाइज जीरो नो शट्डाउन तो ये क्या बने आठ्री क्या बन गया यह एक्टिव है और और रवन किसमें चला जाएगा लिसन में शो स्टेंड बाइए किसमें दिखा रहे हैं एक्टिव कोने हैं इस टेंडबाइ कोने कॉमनिकेसिंग किस से हो रहा हुगा चलो अब एक काम कर लते हैं मैंने इक और चीज़ बताएं तुम लों अगर हम लोग प्रिएम्शन डीब अगर हम लोग प्रियम्शन से ट कर दें इनेबल कर दें तो उसके बाद में पिरर फिर इसको प्रूप कर ले उसको प्रूप करने लिया हम लोग सभी राउटर से प्रिम्चिन क्या करते के की उनिए करोगे इंटरफेस पे जाके stand by one प्रिम्ट कमांड चलेगी प्रेअंब्षन क्या हो जाएगी इनेबल, चेक करनी है प्रेअंब्षन इनेबल होगी है यहांपे कैसे चेक करोगे शो, stand by तो यहांपे क्या बता रहे है प्रेअंब्षन इनेबल तो अब चलो आर टूपर भी और टूपर भी जाके मैं क्या बोलते तो इथने टूबाइज जी रो और मैं क्या बोल देता हूं स्टेंड बाइवन और क्या बोल दो प्रिमट यहां पे भी जो इसटेंड भाइधे देखना टेम्चन क्या कि हमने क्या डिस्कुस किया था प्रेंप्शन के अकोर्डिंग वैसे देखा जाए तो आर थी बनना चाहिए लेकिन प्रेंप्शन तभी काम करेगी जब आपने प्रियोरीडी कॉन्फिगर करी हुए हाई हाई इस नहीं देखता हूँ तो आर टू अभी भी क्या बन रखा घाए एक्टिव चील काम्म्नी कैशन किस से होरा होता हूँ हाँ ठील हम लोग चाहते हैं डीच बड़ो क्वड़ों हमारा प्रैंडिर लिंक का यह एक्टिव बनना चाहिए और ऑर मिंके अंदर आरू क्या बनना चाहिए एक्टिव बना चीये श्वर समझ описании मेरीवाट तो अब क्या करोगे आप इसके लिए कि आर वन की प्रियोरेटी क्या कर दोगी इंट्रफेस इथरनेट टूबाइज जिरो पर जाओ और प्रेड़ेयर वनके लिए मैंने priority कितनी set कर दी वन वन जिरो तो priority configure करते ही प्रेम्शन काम करने लग जाएगी देखना अब है न तो अब प्रेम्शन काम कर रही है न तो यह क्या बन गया एक्टिव और मैं अभी आर्टू क्या बन रखा होगा listen में गया होगा देखना आर्टू अब एक काम करते हैं आर्वन जब डाउन हो तो एक्टिव कौन बनना चीए लेकिन यह बन जाएगा एक्टिव तो तो मैं यहां पे प्रियूरेटी कितनी शेट कर दूंगा ऑं इंतरफेस एथरनेल 2 बाई स्टेंड बाई वन और ऑलटूरेटी कितनी शेट कर दो तो यह क्या बन जाएगा एक्टिव सुर्य स्टेंड़ाइगा अब सब सारे लेन यूजर कॉम्निकेट जो कर रहे होंगे कहां से कर रहे होंगे अगर अरवान राउटर डाउन हो जाए है तो तो मिनकेशन कहां से होगा और अरवन जैसी वापी से आप आता है आधर वन जैसी वापीस से आप आयेगा तो क्या होगा आरवन वाप्पी से क्या बन जाएगा एक्टिव ना तो देखना जड़ा कि नहीं देखना आरवन से कॉम्निकेट कर रहा है कर रहा है ना शो स्टेंड बाई में देखना आरवन क्या बन गया वाप्पे से एक्टिव बात आगी समझ में सबको क्लियर हो गए यह चीज़ इसमें किसी को कोई डाउट हो तो बताओ अभी तक करा होगा उसमें दिखाई नहीं दिया होगा हमें आइए अधिए अधिए नगे जिए कि क्रेंग अधिए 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 तो कि एच आप लिए अब नहीं है अब भी करेंगे बड़ाओना यह चेंज हो रहा है इस पीक पर आप यह आ रहों उस पर मैं देखो इस लिंक पर तो एस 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 एड़ पी इनेबल हो रहा था था मैंने यह लिंक डाउन लेकिन अगर यह लिंक डाउन हो गया फिर देखना मैं आरवन पर गया और इंट्रफेस इंट्रफेस सीरियल वन बाइज जीरो मैंने इसको क्या कर देश्ट डाउन यह लिंक डाउन गया बट स्टिल है तो यहां पर चल रहा है न यह रूटर क्या रहेगा क्योंकि अच्छा अब देखना क्या होगा सारा का सारा ट्रैफिक आरवन पर जाके क्या हो जाएगा रॉप काहा से जाता है यहां से वह यहां से इसलिए जाता है क्विए एसको डाल रखेश नहीं बना रखे थे तो ये दोनों राउटर यहां से नेबर बने नहीं है अब नेबर नहीं बने है तो इसने यहां से इसको राउट देगा देगा है नहीं अब देगा नहीं तो फिर यहां से कॉम्मुनिकेटर नहीं करेगा तो अप सारा का सारा ट्रैपिक क्या हो जाएगा हमारे हैँ प्रॉ sells नहीं समझ आयो यह是啊 आता है यह यहरनपी में तुम क्या बोलते हो इस राउटर को एक बात बताओ थे यह जो राउट है तुम क्या बोल रहे हो कि जब आरवन के बाश्में रहा है जब इदर से यह प्रिफिक्स नहीं आ रहा जब यह प्रिफिक्स इदर से नहीं आ रहा क्यों कि यह लिंक डाउन हो गया नेवर्शिप डाउन तो इदर से क्या बना रखा है passive interface जब इनको passive interface बना रखा तो यह router प्रक का hello message बेखता है ना passive interface पे नहीं बेखता नहीं बेखता तो R1 की और R2 की नेवर सीप नहीं एक दूसरे की यहां से इस लिंक पर जरूरी होता है हमेशा land interfaces को passive interface बनाना क्योंकि land interfaces पे हमारे end user connected होते हैं, router's नहीं connected होते कभी, अरे हेलो मैसें नहीं जाएंगे ना, इन लिंक पे आंपे congestion नहीं होगा, और नेवर्शिप भी दो दो रहेगी, बनी रहेगी, इसके दो नेवर्शिप रहेगी ना फिर, और एक यहां से, और दो नहीं रहेगी, एक इसकी इस लिंक पे एक इस के साथ में रहेगी, और एक इसके साथ में रहेगी, तीन इवर्शिप रहेगी, जब राउट इसको यहां से आ रहे है, तो दिक्कत क्या है हमें, है न, तो अब क्या हुआ, अब सारा का सारा ट्रैफिक ड्रोप कहां पे जा कि हो गया, आर वन पे जाके सारा का सारा ट्रैफ पी नहीं है इसके राउटिंग टेबल में के लिए तब यहां से जब आप कम्निकेट करोगे तो सारा का सारा ट्रैफिक वहां पर जाके तो ड्रोप हो जाएगा बात आई समझ में अन्रीचेबल रिए ट्रैट कुछ आता यूं बताता है यू का बात अन्रीचेबल का बात है है आप अच्ब नहीं हो रहा तो इसलिए न्यों वी कितनी बार सीशेन गड़िये अब देखो अब यह लिंक को मैं वापीस से अफ लेकर हूँ अब अब यह लैन यूजर तब तक कमुनिकेट नहीं कर पाएंगे जब तक यह लैन यह हमारा वैन लिंक अप नहीं आ जाता तो हाँ डिस एडवांटिस को खतम करेंगे ना रुको तो सही मैंने इसको क्या कर दिया जैसी नो शट डाउन पर लाइक आपका लिंक आप आगया अरे वह लिंक डाउन होगा तक जो लाइन आरी थी वह ब्रेक हो गी थी अब वह हमने अब कर दी अब कर दी तो यहां से नहीं पर शिप क्या हो जाएगी देखना एट वाला राउट आ गया अब यह लेन यूजर हमारा वाप्पी से करना कॉम्मिकेट स्टार्ट कर देगा है ना लेकिन प्रोब्लम आ रही है ना यह वैं लिंक डाउन जा रहा है तो ठीक है तो अब होता क्या है इस राउटर के उपर हमने इस इंटरफेस पर है यहां पर बना होता क्या बना होता एक ट्रैक किसके लिए लाइन प्रोटोकोल के लिए किसके लिए लाइन प्रोटोकोल क्लिए ड़िफोल्ट इन बिल्ट एक ट्रैक हुदे हैं ठीक है और वो ट्रैक हम लोग खॉल करवाएंगे उसको बात करते हैं वह क्या है आर वन पे गया मैं और आर वन पे जाके मैंने इंटरफेस इथरने टू बाई जिरो पे गया मैंने वोला स्टेंड बाई वन और मैंने वोला ट्रैक मैं लिंक को ट्रैक कर रहूं कौन से लिंक को सीरियल वन बाई जीरो को और उसके लाइन डिक्रिमेंट हो इसमें एक मिनट रुख जो ट्रैक ट्रैक किस के लिए सिरियल वन बाइज जिरो के लिए न सिरियल इस वाले लिंक को ट्रैक कर जो न और मैं सिंपल क्या कर देता हूँ हैं ट्रिक कर देता है ठीका, घरCal से न लिंक का लाइन प्रोटो locks की अप है तो ट्रैक हमाना क्या होगा अब अघर ये लंक का लाइन प्रोटोकोल क्या होगा है डाउन तो ट्रैक क्या हो जेगा डाउन तो देखना यहां show stand by show stand by में इसके priority configured कितनी है configured कितनी है 110 और अब यह है कितनी 110 ही है और एक हमने track call करवा रख है कौन से interface के लिए serial 1 by 0 के लिए और इसकी state क्या है अप align protocol अप है अगर down हो गया तो decrement करेगा by default कितना मैंने बताया था ना by default जो decrement होगा track में तो कितना होगा 10 तो जब यह align protocol डाwn जाएगा जैसे ही наверное link down जाएगा यहां से cable break होगी कुछ भी हो गया तो link down चला जाएगा नहीं है इसका line protocol क्या हो जाएगा down हो जाएगा हो जाएगा या नहीं हो जाएगा आरे cable break होगी कोई भी reason होगया यहां से break होते ही, इसका line protocol क्या हो जाएगा, down, line protocol के down होते ही, show stand by, देखना, यह track में मैंने इस वाले link को क्या करवार का था, track, इसकी state क्या हो जाएगा, down, down होते ही, इसमें decrement हो गया, कितना, 10 से, तो इसकी configured priority कितनी थी, कितनी रहेगी, तो यह router क्या बन जाएगा, active कोन बन जाएगा, अरे, अबेसी बात है, मैंने यह link down, मैंने इसकी priority अगर मैं कम कर दूँ, तो अबेसी बात है, यह वाला router क्या हो जाएगा, active बन जाएगा, तो हमने यह link को क्या करवाया था, track करवाया था, अगर वो link down हो गया, तो इसकी priority में decrement हो जाएगा, कितना 10, तो इसकी priority कितनी रह जाएगा, 100, तो यह वाला router क्या बन जाएगा, active, देखना, r2 क्या बन गया, active, और इस बार, यह जो हमारा land user, जो है, वो still communicate कर पा रहे है, और किस से communicate कर पा रहे है, वाया r2, क्योंकि, हाँ, सारे link पे करना पढ़े है, क्यों, disadvantage क्या, salary किस चीज के देंगे तो salary free बैटने कि देंगे, अब यह रुकते जाओ, आने तो दो भाई मेरे, फिर इस पे जा रहा है, फिर यहां से जा रहा है, डिले नहीं होगा, तुम्हारा traffic पहले इसके पास में जा रहा है, फिर इस से इधर से बेज़ रहे है, traffic डिले ही तो हो रहा है, तो time लगेगा न हमारे traffic डिले तो नहीं होना चीना इनी यूजर के लिए, बार बार थोड़ना करना है तुमने, एक बारी तो करना है, एक बारी तो करके रखोगे, क्या, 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 कर सकते हैं, लेकिन problem आएगे न, सारा traffic पहले R1 के पास में जाएगा, फिर R2 के पास में जाएगा, फिर IS आट उसे चला जाएं, क्या, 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 क्यों भाई, क्यों ना लगाएं, जब आपके पास में फीचर दिया होएं, तो वह ही यूज करेंगे न, हम लोग, इसी के लिए तो देते हैं, ताकि हमारे यूजर जो है, वो प्रोपर कॉमुनिकेट कर पाएं, पर एक से लिए लगाते हैं, तो यह यूज करें, क्या, क्या, किसमें क्या यूज कर सकते हैं, तो पहले इसके पास में बेज रहे हैं, फिर वो इधर से बेज रहे हैं, तुम लोगो बार से बार निकालते हैं, लात मारे हैं कंपनी से, डिले नहीं होना चाहिए हमारा डेटा, ठीक है, जो हमारा चल रही है, आपकी हाजार डॉल्ट की, अरे समझ में आगी बात, ठीक है, तो अब मैं जैसे ही इस लिंक को क्या करूँगा, अब करूँगा तो ट्रैक क्या हो जाएगा, सिरियल बन बै, जिरो, मैं इस लिंक को क्या करता हूँ, नो शट्डाउन, नो शट्डाउन करते ही, शो स्टेंड बाई, देखना, ट्रैक अप, ट्रैक के अप होते ही वापी से इंक्रिमेंट कितना हो गया, और यह वापी से राउटर क्या बन गया, एक्टिव और एक्टिव बनते ही, देखना, वापी से आरवन से कॉम्निकेशन ठाना, स्टार्ट हो गया, और आर्ट, वापी से क्या बन रहा है इस तेंड बाइब आगे बात इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम कि कि अधिक है अधिक है अधिक अधिक अभी का डाइवर्ट हो रहा है अभी अभी तो इसके पास में जा रहे है और यह मेरा लाइन अपा चुकिया है इसे जाएगा ट्रेफिक हमारा कोई प्रॉब्लम नहीं अब लाइन डाउन होती ही इसकी प्रेवर्टी में डिक्रीमेंट हो जाएगा वापी से क्या बन जाएगा एक्टिव वापी से यहां से कम्मुनिकेशन इसमें डिक्रीमेंट हो जाएगा ना वाइटें से से कुछ सेकेंड्स का तो प्रिक्शन होगी हाँ बात है मिली सेकंड बन जाएगा यह बात है थोड़े टाइम के लिए तो पैकेट ड्रोप होंगे लेकिन यह यूजर हमारा टी सीपी बेस ट्रैफिक बेज रहा होता है अ हमारे पास में मेरे एक दो वर्ड नहीं पहुंचे हैं तो वैसे भी तुम बोल दोगे द्वारा बोल दे तो अब प्रॉब्लम एक और है यहां पर अगर मैंने यहां पर प्रियोरेटी कितनी कॉन्फिगर करी होती 150 और यहां पर कितनी होती लाइक 120 तो इसमें बाइड स्टेंड बाइड वन ट्रैक कर शीरियल वन बै जिरो के लिए यह लोग सेले मैंने डिकरिमेंट बोला नहीं था और इस बार आप यहां पर डिकरिमेंट बता दो कितना रहे के समझ मेरी मैल doe यहां री यह फीटिए नहीं है देखना बाइण कि कर जैसे आपको सकते हैं तो जैसे ही लिंक हो सब्सक्राइब इसका लाइन प्रोटोकोल डाउन होते ही शो स्टेंड बाई देखना कितनी प्रियोरेटी रहेगी इसकी 60 बात आगी समझ में तो आर्टू क्या बन जाएगा एक्टिव मैं इंटरफेस इसको वापिस से कितना चल जाएगा आव और वापिस से वो क्या बन गया एक्टिव मैं से कम्मुनिकेशन होना किससे स्टार्ट हो जाएगा और रवन से प्रॉब्लम किसी को इसमें कोई अब यह और दिख्कत है कि कि आएस पी कि आएस पी कि एश पीना अलग लग आंप से मेने लाईं ले रखिया को प rep जूरूरे थोड़ो नाुए मेरे लांए डंव लो कुछ ऐसा भी सकता है कि आए सब्सक्राइब रेगी डाउन हो गया कि यसे सबीतों सकता है हो सकता है यह नहीं हो सकता है न कि जब ऐसा होगा तो क्या होगा कि क्यों मेरे यह राउटर है यह राउटर होड़ान ओग,... यह विए इस्थ डाउन हुए कि जब आई इस्थ डाउन होगा तो क्या होगा जो इससारा का सारव ट्रैफुक्फिक जो है वह राउटर पर आके यह तोडूक होजएगा क्यों क्योंकि यह राउटर क्या बना है एक्टिव और हाँ चलो इसको मैंने डिफोल्ट रूट दे रखा था टूइवड है अगर इंटरनेट से तो ही अपने गेटवे के पास में यह active है और यह दिफोल्ट्ट रूट आप क्या करोगे आएस पी पर जाके सारे ट्रैफिक क्या हो जाएगा रोप और इस केस में तो आएस पी वाप्स भी नहीं बेज़ेगा में जो आप बोल रहे थे अब यहां से वाप्स नहीं जाएगा ना तो अब इस प्रोब्लम को कैसे सल्व करने हैं हम इस प्रोब्लम को सॉल्व करने के लिए हमारे पास में एक और आप्शन है जो मैंने पहले ट्रैक बताया था ना वो था हमारा स्टेंड बाइ के लिए बाई डिफոल्त उसमें प्रोटोकोल के लिए ट्रैक बना होता है quarter को ट्रैक बनाउंगा external track क्या बनाउंगा external track like मैं यहाँ पर यह मेरा scenario है मैं इस router पर किया बोलता हूँ इस router की routing table में यह 8.8.8 वाला prefix आ रहा है न मैं एक track बनाता हूँ क्या कि इस router की routing table में अगर यह 8.8.8 वाला prefix आ इसकी routing table में तब तो यह हमारा ट्रैक क्या रहना चाहिए आप तो ट्रैक क्या रहना चाहिए आप और अगर यह इसकी राउटिंग टेबल में नहीं आता तो ट्रैक क्या हो जाए डाउन तो यह जब ISP इसका R1 का जो ISP होगा वो डाउन होगा तो इसके पास पास में वो एट वाला प्रिफिक्स आएगा नहीं आएगा ना तो यह ट्रैक क्या हो जाएगा इसका डाउन ट्रैक डाउन होते इसमें क्या हो जाएगा डिक्रिमेंट और डिक्रिमेंट होते ही यह राउटर क्या बन जाएगा यह वाला R2 क्या बन जाएगा stand by और इस R2 का तो ISP अप होगा ना अरे R2 का तो ISP अप होगा बात आ रही है मेरी समझ में हमने अलग-अलग ISP से लाइन ले रखी होगी ना चलो यह हमारे case में तो चलो एक ही ISP है otherwise हम लोग कभी भी एक ही ISP से दो लाइन नहीं लेते तो दूसरी जो backup ल समझ में रही है मेरी बात तो अब इस राउटर पर हम लोग क्या करेंगे एक external ट्रैक बनाएंगे वह कैसे बनाते हैं वह देख लो एनने में तुम लोगोंने वैसे सीखा होगा ट्रैक बनाना नहीं सीखा तो यह देख लो ट्रैक को कोई भी नंबर कर दो मैंने नंबर क्या कर दिया किसके लिए बना रहूं मैं आई पी राउट के लिए कौन से राउट के लिए वो प्रिफिक्स बताओ 8.8.8.0 के लिए और उसका सब्नेट मास्क क्या है 255.255.255.0 इसे मैं रिचेबिलेटी का क्या बना रहूं ट्रैक बना रहूं मैंने क्या किया एक ट्रैक बनाया ट्रैक 10 आई पी राउट के लिए कौन से राउट के लिए इसके लिए और इससे रिचेबिलेटी का एक ट्रैक बनाया मतलो क्या हुआ और वन की उससे रिचेबिलेटी है म और फिलेबल है तो ऐससे से तो हमारा वैंव क्यों सा था था तो ये हमारा ट्रैक देखना आई पिराइट के लिए मैं यह एक और ट्रेक को मैं देखना इंटरफेस इथरनेट टू बाइज जिरो में गया और स्टेंड बाई वन में मैं कॉल करवा रहा हूं किसको ट्र ट्रेक को और ट्रेक नमबर बतादो तुम्हारा कॉन सा था एक external track बना रखा था मैंने कौन सा 10 उसको मैं call करवार हूँ इदर और decrement कितना हो बता दो इसको नहीं बता ओगे तो by default कितना करेगा 10 अगर आप बता दोगे यह लो मैंने बोल दिया 30 decrement करे यह समझ में आ रही है मेरी बात तो अब देखना इसको मैंने call करवा रहे है काँ पे show stand by में show stand by में अब दो track दिखा रहे हैं देखना एक तो track वही मेरा line protocol वाला एक track object एक अलग से बनाया है मैंने number क्या था उसका 10 10 और state क्या है उसकी अप क्योंकि वह track क्या है अभी हमारा अप और decrement कितना करना है 30 का कब जब वो डाउन हो जाएगा तो मैं ISP पर जाता हूं और ISP का loopback डाउन कर दूं यह समझ लो ISP क्या हो गया done interface loopback one मैंने इसको loopback को क्या कर दें सके डाउन कर दें यह मान लो कि ISP क्या हो गया डाउन तो इसके route टेबल में वह prefix आना क्या हो जाएगा $D सो आरवन कि अरवन की टेबल में यह प्रिफिक्स पीज़ि होना क्या हुजाएगा तो बंद पर यह चान तूक्र कि क्या हो यह ट्रैक त्रैक किया हो गया है कि प्रिंस के पास मैं कि त्वki है और इस त्रैक को मिने कहां पर को है और यह जैसी ट्रैक्त टैंड फटोती हो गया कितना तर्टी और 30 होती यह देखना और एक्टीव राउट्र कौन बन गया देखना तो अब सारा ट्रैफिक यह किसको बेज़ देगा र्टु को पर आज टुका तो इसमें किसी को कोई डाउट क्या कि बोलो तो देखना यहां पर आप कोई भी रूट को आप बोल सकते हो ना आएश पी से अब देखो यहां पर क्या होता है अब अगर यह हमारा आएश पी वापी से जैसी इसका इस्पी आप पाएगा जैसी इसका और वन का इस्पी आप आते ही कास्ता है ऐस्प पाते ही ये इसको रूट देना क्या देगा स्टार्ट करते क्वें स्टार्ट करते इसका ट्रेक क्या हो जाएगा हुगा यह उस्याइए अब आ है कि तो मैं करता हूं बीफी क話 कर कि राउंसाड़ी आठ बने और तो ये देखना वपीस है क्या हो गया और क्योंकि ये ये देखना ये ट्रैक क्या हो जुका है यांपर ट्रैक 10 देखना अब क्योंकि इसकी वापीस है बन गई रिचाबिलीटी बन गई न तो शो स्टेंड बाई कि कि बात आगी समझ में है कि इसके अलावा यहां पर आपके पास में और भी कुछ ओप्षिंस हैं लाइक इंटरफेस इथरनेट वन बाई टूबाई जिरो मैं क्या बोलता हूं स्टेंड बाई वन अगर आपने टाइमर चींज करने है है हैं कि अँव है कि कितना होता था ठीक Ты सेकंड कम ज्यादा कर सकते तो अगर Napoli में करना तो hiçbir तो यह लो थिए अगर मिशने में करना सेकंड में करना है तो यह लो शेकंड पतादो करना तो मिशने हो और टाइम बता दो मैं ने कितना कर दिया थ्री था मिने फाई पोल दिया और उसके बाद में होल्डाउं टाइमर कितना सेट करना बता दो अधावर वाऄ है 27 कर दो इस तरह से आप टाइमर भी चेंज कर सकते हो अगर आप टाइमर चुन्स करना हो जो पाशवर्ड या रहा होगा टेक्स्ट में जाएगा है अर्य जो है लो मेसेज में पाशवर्ड जाना भी क्या हो जाएगा start है ना और अगर आप यहां पे बोलो komme जो भी password 보oto डे में यह आयो। कि स्ट्रिंग कि स्ट्रिंग में पासवर्ड बता दो जो भी आपने पासवर्ड सेट करना है तो यह सेम पासवर्ड होना चाहिए ऑथेंडिकेशन सभी राउटर पर क्या होनी चीए सेम होनी चीए इस तरह से आप क्या कर सकते हो देंडिकेशन भी इनेबल कर सकते हो यहां पर तो देखना यहां पर इसमें मैंने commands वगरा इसमें mention करी हुई है सारी कैसे आप enable करोगे इसे सारी interface पर जाके stand by और IP जो हमारा virtual IP रहेगा है ना तिनो router पर जाके check करना है तो show stand by है ना अगर priority change करनी है तो ठीक है और अगर prevention enable करनी है तो ठीक है अगर आपने line protocol के लिए track call करवाना है inbuilt जो track था यह देखना decrement अगर manually बता दोगे तो कर देगा अगर नहीं बताओगे तो by default कितना कर देगा 10 कर देगा अगर आपने वो specific route के लिए अगर track बनाना है अरे specific route के लिए जो track बनाया था हमने external जो track बनाया था यह बता दो उसको यहां पर यह 0 आएगा ठीक है और इसको फिर call करवा लो कि किसमे standby में और timer change करना है timer change कर लो authentication लगा नहीं आप authentication लगा लो तिनो राउटर पर सेम लगेगी ठीक है load balancing भी करवा सकते आप यहां पर load balancing कैसे करवा सकते हैं और क्यों करवाएंगे वो बात करते हैं अब एक बात बताओ यह मेरे पास में हमने अलग-अलग ISP से line ले रखिया ठीक है मान के तर लो दो ही ISP हो स्री दो ही line ले रखिया हमने यह दो तो अब क्या होना चीए सारे की सारे user मेरे यहीं से communicate करेंगे जो एक्टिव है जो राउटर एक्टिव है जो standby बना हुआ है वो उससे communication होगा नहीं होगा अब नहीं होगा तो इस line के लिए भी तो हम लोग पे कर रहे हैं यह तो free पड़ी है हमारी इसको तो हम लोग यूटिलाइज ही नहीं कर रहें है देखना एक आरवन है मेरे पास में और एक और टुए ना अब लाइक दो लाइन आ रही थी आएस पी से ठीक है हम लोग अब क्या करेंगे दो ग्रूप बनाएंगे एक मैंने बना लिया ग्रूप वन क्या बनाए एक मैंने ग्रूप वन और ग्रूप वन में एक वर्चुल आईपी यूज कर लिया हमने कोई भी और ग्रूप वन के लिए आरवन को हम लोग क्या बना देंगे एक्टिव कैसे बना देंगे इसके उपर हमने प्रियोरिटिस की कितनी सेट कर दी आरवन की 110 और यहां पर कितनी है 100 और हमारा आरवन एक और ग्रूप बना लेंगे हम लोग ग्रूप टू ग्रूप टूप पे मैंने इस पर प्रियोरिटि कितनी सेट करी है और इस पर कितनी सेट करी है और जो वर्चुल आईपी है वो मैंने क्या यूज कर लिया वन डॉट वन 200 तो एक्टिव कुन बन जाएगा यह सारे के सारी यूजर कहां से कॉमुनिकेट करेंगे मतलब यह आईपी एड्रस जो है वो कहां पर एक्टिव है आरवन पे और यहां पर क्या होगा वो स्टेंड बाई में समझ मैं आरे है मेरी बात तो यह सारे के सारी यूजर आरवन से कॉमुनिकेट करेंगे और इनको म के लिए स्टेंड वाइ में कोन है यह active है किसके की लिए गुरूप वन के लिए और यह किस में स्टेंड वाइ में में है। टू के लिए यह बन के लिए आज दा नर्पflowerे स्टेंड वाइस में ओर यह रिए मेरी पाद तो लोड बैलनसिंग हो जाएगा तो लोड बैलेन सिंग भी तो हो रही है बात आगी समझ में क्लियर है तो इस तरह से आप load balancing भी करवा सकते हो अगर आप करवाना चाहरे हो ठीक समझ में आगी बात